नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh। में हूं आपके साथ Sapna Pandey. आइए डालते हैं एक नजर आज की सुर्खियों पर। अंकिता हत्याकांड के सरकारी वकील ने दिया इस्तीफा, एडीजी कोर्ट ने टाली सुनवाई, अब 27 जुलाई को होगी गवाही। कोटद्वार में टूटे मालन पुल के अन्य पिलरों की नींव भी हिली, पूरी तरीके से गिरने का बढ़ा खतरा, मरम्मत होना मुश्किल। अलर्ट के बीच देहरादून में हुई बारिश, भूस्खलन से बद्रीनाथ हाईवे हुआ बंद, यात्री फंसे। सीबीआई कोर्ट का फैसला, हरीश रावत और हरक सिंह को देने होंगे वॉइस सैंपल, नोटिस किया गया जारी। मोतीचूर क्षेत्र में पैसेंजर ट्रेन की चपेट में आकर गुलदार की हुई मौत, शरीर के हुए दो टुकड़े। हरिद्वार में गंगा स्नान को उमड़ी भीड़, गंगा नहर की गई बंद, हर की पैड़ी पर मिला केवल घुटनों तक पानी। देर रात कालाडूंगी नैनीताल मार्ग पर खाई में गिरी U.P के पर्यटकों की कार, दो लोगों की हुई मौत, पांच लोग घायल। सीएम धामी ने की घोषणा, जल स्रोतों को बचाने के लिए प्राधिकरण का होगा गठन। हरीश रावत ने कसा तंज, कहा जिलों में नहीं जा रहे प्रभारी मंत्री, मुख्यमंत्री पर दया आती है। पंकज हत्याकांड में महासंघ उग्र, मामले में लापरवाही और ढिलाई पर 27 को होगी महापंचायत। सपा छोड़कर भाजपा में शामिल हुए दारा सिंह चौहान, योगी मंत्रिमंडल में मिलेगी जगह। एएनटीएफ के गठन के बाद से U.P में अब तक 108 गिरफ्तारी हुई, छह हजार पाँच सौ उनहत्तर किलोग्राम मादक पदार्थ बरामद किए गए। किसान नेता जगबीर सिंह हत्याकांड में आखिरकार दोषमुक्त हुए टिकैत, 20 साल पहले हुआ था मर्डर। मुजफ्फरनगर में तेज बहाव में बह गया केंद्रीय मंत्री संजीव बलियान के गांव का रास्ता, टूटा कई गांवों का संपर्क। कुशीनगर में सड़क हादसा, ट्रक की चपेट में आने से बाइक सवार दरोगा की हुई मौत, घर वालों का रो रो कर हुआ बुरा हाल। देवरिया में हैवानियत की हद पार, हाथ पैर बांधकर नौवीं की छात्रा से दुष्कर्म, आरोपी हुआ गिरफ्तार। कासगंज रोड पर हुआ हादसा, कांवड़ यात्रा में भिड़े वाहन, पांच लोगों की हुई मौत, मृतकों में दो डाक कांवड़िए भी शामिल। महाराजगंज में बहन के प्रेम प्रसंग से नाराज भाई ने चाकू से किया ताबड़तोड़ हमला, घर से दूर ले जाकर की वारदात। आगरा मथुरा में बाढ़ का बढ़ता खतरा, रौद्र रूप में यमुना, मथुरा में खतरे के निशान से एक दशमलव तीन शून्य मीटर ऊपर। और चोरी नहीं रुकी तो जाएगी थानेदारी, ब्लैक स्पॉट असुरक्षित होने पर अपर पुलिस महानिदेशक ने दिए सख्त निर्देश। सुर्खियों में आज के लिए बस इतना ही। उत्तराखंड uttarPradesh की सभी खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand uttarPradesh.